पाकिस्तानी सफरनामा जिसनों लिखिया है जिनाब बलराज सानी हुराने ते आवाज दिती है अमर जीत सिंग सूरी ने लेखक बड़े प्यार सतिकार ते मान देनाल उसे निराले जलूस दी यादवे चेह पुस्तक बेगम कमाल एहमद नू अरपन करदा है मेरा पाकिस्तानी सफरनामा अंक पहला दिल्ली 9 अक्तूबर 1902 पाकिस्तान दी सैरदा प्रोग्राम बनाओं देयां एख ख्याल नहीं आया कि उस दा असर मेरी बुड़ी माता उपर की होवेगा उसनों मेरा जाना बिलकुल पसांद नहीं आ रहा माताजी जरा सोच होता सही मैं पिंड़ी जासा, पेरे जासा, पुराने अपने कारवीकसा, निक्या हुँंदेयां दे दोस्तानों मिल सा उन केड़े पासे दी दोस्ती ते केड़े कारबार साडा हुँं के लगा रहा गया उना थावाना ओ तां कोई नहीं, पर सहर सपाटा करन विच के हरजे तुँ तां पुतर सहर सपाटे चड़या रहसें, ते मेरी विच्चे जान टंगी रहसी बड़े मूर्ख लोग नहीं, ओनना दा विसा कोई नहीं ओ नहीं, सारीयं बीद गई अंगलां उनता हर रोज लोग आउंदे जान दे रहन देने, रती मा सवी कोई खत्रा नहीं चंगा लओ, इस वास्त में तो आननू हर दूजे त्रीजे दिन तार पा छोड़या करसां तोरतां प्या करूं, पर माता जीदा चेरा वट्या होया सी मेरा स्वाद अद्धा रह गया, मैंनू पता सी के मेरे मुडंदी कड़ी तीक, उननू मेरी सोखसांद दी चिंता लगी रहेगी दिल्ली स्टेशन प्लैटफार्म ते काफी चेर पटकन तो बाद पता लगया के पाकिस्तान वाला डबा गड़ी दे बेलकुल अखीर विच लगगा होया है डबे कोल पुझया, तां देल बैठ गया, बड़ा ही नाकसी एंज लगया, जिमें पाकिस्तान दियां सवारियां दे नाल अचूता वरगा सलूक कीता गया होए जिमें उनननल रलके मैं वी हुने तो अपने देशवासियां तो अड़ कर देता गया हुआ निगरे जांदे दिल नाल में समान अंदर रखवाया, ते कुली नू विद्या कीता चंगा, जो होवेगा देखया जावेगा हाल दी कडीतां चाला थ गया उपर वाले फटे ते एक मुसाफर दा बिस्तरा विच्छय होया सी पर हो आप के ते गया होया सी पाता नहीं कहो जया आदमी होवेगा केंज उस दे नाल निबेगी डब्बे दे आसपास फिलम एक्टर नू वेखन ली पीडा जमा हो जांदिया हन आज एक बंदवी नेड़े नी टुकया जिवें पाकिस्तान जाना कोई बहुत वड़ा अपराध होवे डब्बे दी खस्ता हालत नू वेख फिर दुखोया पैड़े डब्बे लान दा मकसिद जे पाकिस्तानियां दा अपमान करना है ता नाल अपने देश दावी ता अपमान होंदा है जदो एहे डबा लहौर पजेगा तो उते दे लोक साधी रेलवे दे बारे की राये कायम करनगे पर आए देश नू जानवाले डब्बे ता खास्त और ते चड़क पड़क वाले होने चाही दे हन ता जो रोब पाई मेरा साथ ही आ गया पक्का रंग खूब कादवार ते परया परया जुसा तेड कलेजी रंग दी चादर उनु वेख के वी मैं काबर गया मैं अपनी रखेली सुचेत रहना सोचया बड़ा कटड जेह पाकस्तानी जाप रहा सी हो पर चाट को पिछों पता चलिया कि हो एक हिंदू सजण सान ते केवल जलंदर तीक जा रहे सान बोल चाल जिला शा पुर्दी सी जो मेरा अपनावी पुष्टैनी वतन है मैं पेरे दाते ओहो सरगोदे दे निकले बड़े मौजी तबियत दे आदमी सान राती काफी देर ता कोननाल गल्ला हूं दिया रहिया ओहो मुडव साउ मैक में दे अफसर हान पाकिस्तान दे कई वारी चकर लगा चुके हन दिल्लीयों गड़ी तुरन तो पहला ही साधी आपस वीच काफी खोलडल हो गई डब्बे दे बाहर दर्शकां दी पीडवी हमेशा वांग साज गई सी शुरू शुरू वीच मेरे अंदर पै पैदा होन दा कारण वेहम तो छोट होर कोजवी नहीं सी जिवें वेहम जम्या ओंज ही मरवी गया डब्बे नू सब तो पिछे जोड़न दा कारण केवल ए हो सी कि उसनू अमरित सर पोज के असानी नल काट के दुझे प्लाटफार्म ते ले जाया जा सके डब्बे दे कटिया होन दा वी इसमें तरने कारण दस्या ए डब्बा दरसल उस गड़ी दा पाग है जेडी केवल अमरित सर ते लाहोर वी चाले चलादी है मसा तीक उमील दा पैंडा होन करके साधी रेलवे नू चंगा इंजन जन चंगे डबे लाउन वीच कोई लाब नहीं बोता करके पाकिस्तानों अमरित सर पोजिदें ही यातरू दिली, कलकते, बंबई याद दूर दूर थामदली तेज रफतार गड़ियों ते स्वार हो जान दे हन एस विच विद्करे वाली कोई गल नहीं एस एवावी सिर्फ हिंदोस्तान ही करदा है, पाकिस्तान दी कोई गड़ी सरहद पार करके एदर नहीं ओदी मेरे साथी ने मैंनू विश्वास दिवाया कि मेरा पाकिस्तान दा सफर बड़ा पूर लुट्फ रहेगा महमान नवाजी उनना लोकां ते खतमें, उनना केहा तो हनू से रखा ते चोकलेंगे, ते किसे किसमदा तो हनू कोई खत्र नहीं, बेशो खुशी नड़ जित्थे मर्जी जाओ हाँ पर गलबात सोच समझ के करना, खूफिया पुलस तो हड़ी हर नकलो हरकतों ते निगार रखेगी गल्लां दे दौरान हो काफी देर चोप हो जान दे सन, जिवें पाकिस्तानियां बारे पूरी तरह राय काइम ना कर सके होन, जह शायद उननों उथे कीतियां, अपनियां सैरा याद आ रही होन एक पासे हो तारीफवी राजिके कर दे, ते दुझे पासे निंद्यावी चोखी मिकदार वेचे हो आओ तुसी ही, आप सब कुझ वेखलोगे, एस वारिता तो आनू खूब सुआद आवेगा, पर तो आड़ा दबारा जान ते दे लगों शैद नाईं करे बड़े ही मिलनसार ते विचारवान सजन सान, मैंनू डूंगी नीदे सोत्यावेख के, चोप चाप किसे उरले स्टेशन ते ही लै गय सान, तान जो तड़के विळेओन दे मूहा थ तो ओना आद दे नाल, मेरी नीद खराब न हुए, पर जदों गड़ी जलंदर पुझी, ता मैं जाग चुक्या सान, एहे वेके हो बड़े प्यारनाल नमस्ते कैनाई, ते अपने हाथ विच फड़या होया एक नावल मैंनू पेट कर गए, दस अक्तूबर उन्नी सो बाठ, मूनू तॉलिय विच लुका के, मैं सज्जिरी सवेईर दे ठंडे ठंडे चानन दे पेखदा रहा, मान विच ख्याल उठ्या, सिहत वने लोग हां सी पंजाबी, पारे टिले ते चले चले चले, जलंदर निवासी, जेडे इस वेले मिठी नींदर सुत्ते पाए होंगे, जां शायद होने होने अखां खोलिया होंगी, जदों गड़ी तुरी तंक कंबल विच सेर मूव लेट के, थोड़ा चिर होर सौन लेन दा लालच कीता, गड़ी दे सफर विच ए स्वेर विले दी नींदर साच मुच बड़ी स्वादली होंदी है, मन विच यो पाकिस्तान यात्रा दी सफलता ले अर्दासां कर देयां, ए सत्रां उबराईयां, पुखां लेके चलेयां रबा लावी, आसां दी टैनी ते फुल खडावी, गैर मलकी हो गए मेरे वतनी, हो रोना नू ना हुन गैर बनावी, अमरित सर स्टेशन गड़ी साड़े अठपुजी, मकाना दियां कंदां उते उर्दू अते गुर्मुखी विच अजीब अजीब इश्तिहारी स सन, अग्गां बालरीयां सन, गड़ी रुकद्यां ही थैला लटकाई एक आदमी, जिस दा पहरावा लालयां वाला, अते अक्खां डाकूआ वालयां सन, हिंदुस्तानी पैसा, पाकिस्तानी पैसे विचे तबदील करन ली आवडया, सर्मायदार निजाम वेच हर आदमी द अंदर ला, बेईमान हो जान्दा है, मेरी जेव विच कुल मिला के 110 रुपे सान, जे सारे दे सारे तबदील कर लवां, ता संभव है कि सारे पैसे कस्टम वाले मेनों अग्गे ले जान दिन, उन जितन सिर्फ 75 रुपे देसों बाहर ले जान दी जाजत है, मैं 110 नोट उसन दोस्तानी, बाकी पाकिस्तानी नोटां विच छेती-छेती गण के हवाले कीती, ते टोर्दा बनेया, ओधी फुर्ती ने, उन मेनू डोबू पादेते, खोरे की सी ते कौन नहीं सी, पतानी असली नोट देते सूके नकली, पला मेनू एक कणजान आदमी दिनाल सौदा करन जल्दी की जल्दी पैसी, रुपए पाकिस्तान पुजी के नहीं सन बदले जा सकते, इस सौदे दा मेनू की फैदा होया, जे वा पाना इसी ता फिर अपने मुह पंजतर कहन दी की लोड सी, जे नाम बोल दा, ता शायद ओ चुप चाप सौई बदल दें दा, आपनी गैर क करनूनी कमीशन कटके, मेरे बोलन नाल उसनो जरूर मेरे पारसा होन दा शाकप आगया होना, इसे करके जल्दी खिसकंदी कीती होने, ओहो जाली नोट थमा गया होए, तांकी कर सकना, ते लहोर पोजिके की होएगा, बंबईयों तुरन वेले डॉक्टर एमद नू, जिनना मेनू पाकिस्ताउन उनो दा सदा देता सी, तार जरूर पाई सी, ते दिल्ली तुरन तो पहला, उनना दा जवाब भी आगया सी, फेर भी, पहले दिन उनना तो पैसे ता नहीं मंगल लग पैना, की पता, उनना मेरे ठैरन दा इंतिजाम केसे होटल विच कीता होए, ना गुसाओं लग पैया, बेकाईदा काम करन्दा मेनू लो भी क्यों होया, परदेसी आतरदा इनना तजर्बा हों देया होया भी, केवे मैं पुल गया किसरहदी पड़ावा ते कई तरां दियां चारसो भी हां हो जान दिया हन, ते चारसो भी करनवाले अनू शैवी हम आतरा गुजे लालच तो मिल दी है, एक रेलवे करमचारी ने मेनू पछान लेया, मेरे को लाया, मैं उस बंदे भरे पुछया, उने दस्या के खास-खास बंदेया नू नकदी तबदील करन्दा ठेका मिल्या होया है, मैं कोई नावाजब गाल नहीं कीती, एक होर वहम दूर होय प्लेटफार्म ते बहुत सारी लोग केले खरीद रहे सान, पाकिस्तान वीचे चंगी किसम दा केला नी हुंदा, एसली बारों जान्दा है, इत्थे पा आठाने दर्जन, लाहोर तेनर पीगे, मैं भी पांज दर्जन खरीद के पच्छी विच पुआले, अपने मेजबान प्लेटफार्म ते पाकिस्तान वाली गड़ी नल जोड़ देता गया, वातावरन फेर कोज अखा-खा ते नकली-नकली हो गया, सरहदी थावा, पुल्स ते कस्टम अफसरान दी बाल ता कारण आपे एंज महसूसों लग पेंदा है, फिलम एक्टर हो उन दियां जिते सरहने बड़े ही प्रेम दे नाल अपने कोल बठा लिया, ते कहा, तुसी अपने समान दी प्रवाना करो, डब्बे वेच ही असी उस दी देखदा कारलवांगे, कंटा डेड में ओथे बैठा रहा, ते उनन दा कामकार वेखदा रहा, बड़ी सेर्खपाई दा काम है, ते ड उस्त टांगरान कोशिशां कर रहा सी, ओदे तेड सिल्क दी नीली नवी नकोर चादर सी, जिनु यकिनन नो हो वेच देवेगा, दास बारां होर चादरां उस दे समान विच सान, अफसर ने पांज माफ कीतियां, पर हो तेन होर बिना टेक्स देतेले जाना चाउंदा सी, क सुगड मस्खरे एक्टर वर गियां सान, अखीर जद ओदा समान पास हो गया, ता उनने अपनी जेब विच्छों खुश्बूदार चुर्टां दा पैगट कड़ेया, ते चुर्ट वंड़ने शुरू कीते, कोई वी लेंड नू त्यार नहीं सी, पर हो जबरदस्ती सादे बोज्यां विच एक-एक पाई जान्दा सी, अखे किसे हो और नू प्यादना, जंगले तो बार जाके उनने अपना सामान गड़ी विच रखाया, ते फेर मुड के जंगले को लाख लोता, ओधियां अख्छां विच अपना तदी पावना सी, जे में कह रहिया होन, तोहान केवें समझावां के मैं तोहाड़ा आपना ही बंदा हाँ, हिंदोस्तानी होन दा मैंनू ओनना ही मान है, जिनना तोहानू, मैंनू अपने तो वखरा न समझो, ओधा अद्धा पिरिवार पाकिस्तान विच सी, ते अद्धा हिंदोस्तान विच, आपने किसे रिष्टेदार दी शादी ते हो कोज दिना दिली लाहॉर जा रहा सी मैनू अफसराने दस्या कि इस गड़ी दे यात्रुगां वेच वड़ी संख्या एहो जहे लोकां दी ही हुं दी है गड़ी टुरी ते मेरियां अखां सरहाद वेकनली पाटन लग पईगा एक सिक्योरीटी अफसर मेरे नाला के बैग है सन एक गड़ी नू सरहाद पिचा के उतर जानगे दूजे पासे पाकिस्तानी अफसर उनना दी थां ले लेगा अटारी स्टेशन हो ते गड़ी दा ड्रैवर ते फाइर मैन मेनू इंजन विच बैठके सरहाद वेकन दा सदा देना आए केहो जही चाती होवेगी है की दोहाँ पासे पोलस ते फौज दा पैरा होवेगा केस तरहां दी हादबंदी किती गई होवेगी की कोई कंडिया मली तार विचाई गई होवेगी अचानक एक द्रख्त हेट को जे सिपाही लेटे अराम कर दे दिसे उसे विले ड्रैवर ने केहा बस जी एहो हादे ते थोड़ी जही वित पिच्छों मैं खेतां वेच मुसल्मान किसान उनना दियां तीमियां ते बच्चानों वेखन लग पया मैं हुन पाकिस्तान वेच सा मुसल्माना दे मुल्क वेच एक घैर मुल्क वेच पर एह लोग ता मैं पहला दे वेखे हुए हन पेंडूआं दा ख्याल कर दे हा इना लोग का दी तस्वीरी ता मेरे मन वेच आउँदी सी ना हे लोग नवे निकले ते ना ही ओपरे मैंनू केड़ा अनोखा पन वेखन दी इनी उडीक सी हाँ एक फर्क जरूर सी केते कोई सिख सर्दार नजरी नहीं सी पैंदा पाकिस्तान दा पहला स्टेशन वागा आ गया गड़ी रुकी मैं प्लेटफॉर्म होते उत्तरया जदो अपने डबे वल जा रहे हसा एक चिटी दाड़ी वाले बज़र्ग ने बारी विच्चों न्यों के मेरे नाल हाथ में लाया ते कहा बलरा सानी साव चंद अलफाज इस नाची से भी सुनते जाईए मेरी उमर के आदमी को फिल्में देखने का बहुत कम शौक होता है मगर आपकी फिल्म में हमेशा देखता हूँ और मुझे आपको देखकर जो मसरत हुई है ना बयान नहीं कर सकता आप इनसानी जजबात को हकीकत बना कर पेश करते हैं आपकी फिल्में इखलाकी और तमदनी अतबार से बुलंद होती हैं आपसे दरख्वास्त है कि अपने इनसानी मैयार को कभी मच छोड़ियेगा अल्ला ताला आपको खुश रखे मैं पॉंचक होके उसवाल विखदा ही रह गया मिरे मुहों एक लफजवी न निकल सकया पर जदू अपने डबे विचे पुझा ता अंदर जजब्यांदा तुफान जे हा उठ रहा सी डबे विचे एक ठेठ लाहोरी बोली बोलन वाले पाकिस्तानी सिक्योटी अफसर आ गये एहो एक फर्स्ट क्लास दा डबा सी इस करकी शायद अफसर इत्थ ही आके बेंदे हन तीक कु साल दी उमर सी वेखणोई चे चंगे सोने गोरे चे टे उना मेरा पासपोट वेख्या एक फारम परनली दिता उना दे अंदाज तों साफ देस रहा सी क्यो मेरे नातों जानू हन पर इस गाल नू जाहर नहीं कर रहे इस गाल दी बड़ी खुशी हुई क्यो ना मेरे नाल अंग्रेजी जां उर्दू वरतन दी खेच चलना केती उना दी पंजाबी सुनके मैनू बड़ा सुआदा रहा सी ते परदेसी पढ़े दा एहसास काटदा जा रहा सी लाहॉर विचे तुसी किते ठहरोगी जी उना ने पुछया मैं बड़े शौकनल बोजे विच्चों एक तार कड़ के विखाई जो मैंनू अमरित सरों टोरं तो चाट को पहला मिली सी ते जिसने मेरियां सारियां चंतावां दूर कर देतियां सान किरपा करके हिंदुस्तानी मुसाफर बल राज सानी नू लबो ते दसो क्यो हो गवर्मेंट कालेज लाहॉर दे प्रिंसिपल को ठहरंगे डॉक्टर नजीर एहमद